अलो दोस्तो, वेलकम बैक वेरिवन टो एंजल टेडिंग फ्रेंड आज मैं बिगनर्स के लिए एक अच्छा सा और इसी स्टाजी लेकिया रहा हूँ और यह TCS को उपर है दोस्तो, लास्ट मंथ मैंने एक strategy बनाया था for working professionals और उसमें मैंने commit किया था कि दूसरा एक second और एक stock कौन सा आप यूज करना है जिसको hedging करने के लिए उसको उपर एक video बनायागा बुलके मैंने commit किया था तो यही video है यह second है part 2 of the ORB strategy तो यह जो strategy में हमको secondly हमको TCS लेना पड़ेगा और TCS इसके लिए ले रहा है क्योंकि दोस्तो Tata Steel और Tata Communication दोनों different industry है अगर एक में loss हो रहे तो दूसरा में आपको profit cover कर सकते है और आप लोग सबको मालूम है मेरा strategies है जो उसका logic simple है keep the stop loss less keep the loss less and run the profit तो आपको end of the month आपको profits रहेगा average profit में रहेगा इसके लिए दोस्तो आपको simple का चीज है Tata Steel में आप amount invest कीजिए और Tata Communication Service में आप amount invest कीजिए दोस्तो जो beginners है जिसको कब buy करना है कब sell करना है यह सब confusions आता है तो यह सब हटाने के लिए मिटाने के लिए मैंने यह strategy लेकर आया हूँ कि उसमें ज्यादा आपको tension नहीं है ज्यादा indicators का जरूरत नहीं है ज्यादा charts studies करने का जरूरत नहीं है और और एक चीज में बताना जाता हूँ अगर आप लोग यह question के लिए answer चाहिए master is stock market risky तो मैं बताता हूँ कि it is not risky if you follow perfect strategy, perfect system और perfect trading money management तो यह सब आपको मैं वीडियो में बताता हूँ अगर आप लोग को और जानकारी चाहिए तो stay tune कीजिए मेरा video end तक आपको पूरा जानकारी मिल जाएगा जैसे मैंने बताया था यह TCS intraday strategy है जो लोग पहली बार मैंने चैनल देख रहे है यह angel trading friend है जिसका whatsapp no.895876525 है आपको कोई doubt है कोई confusion है तो मेरे को whatsapp कर सकता है और इसमें बहुत सारा equities और commodities में strategies मिल जाएगा आपको live trading videos मिल जाएगा तो don't forget to subscribe and press the bell button यह video है जैसे मैंने बताया था help for beginners in stock market trading Tata steel over the strategy यह part 1 था और जैसे मैंने commitment किया था यह part 2 है Tata communication service TCS तो चलिए strategy क्या है वो देख लेंगे okay strategy जाने से पेले यह मेरा last month performance है equity paid calls पे आप लोगो सबको मालूम है जिसको daily assistance चाहिए daily guidance चाहिए वो लोग के लिए मैं calls दे रहा हूं in crude as well as equity दोस्तो equity में भी हमारा average बोद beautiful था end of the month we were in profits and crude में भी हमारा end of the month profit जिसमें दोस्तो एक चीज़ बताना चाहता हूं क्योंकि यह देखियो almost end of the month में अमको चार continuous stop loss मिलाता दोस्तो बाट यह this is part of trading हमको क्या सोचना पड़ेगा क्या लेना पड़ेगा क्योंकि profits जो है वो अम 50% रहना पड़ेगा ultimately by end of the month so 60-70-80% अगर profit है तो end of the month अगर loss आ रहे तो भी हमको परवा नहीं हमारा जो overall performance पर दमन profit मेरेगा same case में crude में देखेगा तो starting almost 5-6-7 continuous profits आ रहा था इसका बाद end of the month में 4 continuous stop loss दो बाट फिर भी हमारा average जो है वो profitable और equity में performance टीग था almost we were in good profits तो अगर यह facility use करना है तो मेरे को whatsapp कीजिए 8095-876525 तो आज का strategy है देख लेंगे जैसे में बताया था यह opening range breakout है और कैसे करना क्या करना में बताता हूँ आपको अभी one hour candle का breakout लेना पड़ेगा दोस्तो market 9.15 पर पर हो जाता है तो आमको 10.15 पर alarm रखना पड़ेगा 9 15-12.15 जो one hour candle है उसका breakout हमको लेना पड़ेगा breakout मतलब high और low को चेक कीजिए high का उपर buy करना पड़ेगा और low का नीचे sell करना पड़ेगा simple और logic यह इसके लिए उसके लिए उसके लिए कर रहा हूँ क्योंकि 75% of the time TCS trending में है और 25% of the time TCS range में रहता है तो जब trending हो रहे तो उ का logic है this is how trading is done very very simple तो कैसे करना है कैसे backtesting करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ so that you also can do the backtesting दोस्तो यह हमारा TCS का candle है candle chart है जिसमें आपको one hour candle करना पड़ेगा तो हम April स्टार्टिंग से ही चेक करके दिखेंगे कैसा performance है इसके लिए मैं एक horizontal line का help लेता हूँ देखें high का उपर एक line draw कीजिए और low का नीचे एक line draw कीजिए और जब भी high का उपर price तूटता है तो इसमें हमको buy करना पड़ेगा और अगर low को तूटता है तो sell करना पड़ेगा तो इस particular date में हमको low sell trigger नहीं हुआ सिर्फ buy trigger हो गया तो इधर buy trigger इधर होके इधर जाके बंद हुआ है तो इसमें दो तरीका है profit लेने के लिए एक तो आपको fixed profit रखके आपको profit ले सकता है मान लीजिए अगर 1% profit ले रहा है तो 1% profit और 1% stop loss ले सकता है अगर आपको फिर से फिर से trading करना देखने के लिए time नही है तो फिर आपको सिर्फ buy और sell दोनों place करके छोड़ दीजिए अगर buy trigger होके end of the day आपको trade close हो जाएगा auto square हो जाएगा यह MIS मतलब intraday trading है तो आपको buy place करके end of the day में आपको sell करना पड़ेगा यह दोस्तों आपको equity में भी कर सकते है और आपको features में भी कर सकते है आगर buy trigger हो देखने तो stop loss sell है आगर sell trigger हो रहा है तो यह हमारा stop loss है तो मैं excel में पहली profits कितना है वो दिखा देता हू profits से करने के लिए हम measure कर लेंगे तो first second April को इधर buy हो गया और इधर हमारा sell है दोस्तों यह sell में इसके लिए कर रहा हूं क्यूंकि यह 315 पे market close हो जाता है दोस्तों सुरी इधर यह वाला candle यह 315 से time देखे 315 215 से chart करके 315 close हो जाता है intraday trade में हमको 315 पे trade close हो जाता है तो और एक बार measure करके देखता हूं इधर buy होने के बाद इधर sell हो जाता है तो almost 19 points का profit इधर आपको देख सकते है measure करके 19.14 का profit है तो मैंने same इधर 19 points लिक देता हूं April month में first day was 19 okay तो second day आपको सिर्फ same way logic जिस करना पड़ेगा high को पर एक line लिके जाए high तो cross नहीं हुआ low का नीचे line लिके जाए low भी cross नहीं हुआ तो on second day there is no trade फिर से अब third day लिके जाए third day high तो trigger नहीं हुआ low trigger हो गया दोस्तों इधर लाइन ड्रॉप कर लेता हूं मैंने okay यह हमारा low trigger हुआ और यह एक एंडल में low trigger हो गया तो मैं 7 points को loss है अगर 17 points को profit लेना है तो ले सकता था अगर end of the day बेट कर रहा है तो आपको 7 points stop loss लेना पड़ेगा तो TK परवा नहीं तो मैंने 7 points stop loss stop loss ले लिया फिर third day देखेंगे दोस्तों third day देखें high को break out break हुआ है low को touch नहीं हुआ high को break हुआ है high इधर breakout होके इधर जाके close हुआ तो हम मेशर करके जिखेंगे this to this almost 18 points का profit दोस्तों तो मैं profit लिक लेता हुआ तो देखें average almost आपको profit मही रहेगा तो this is the beauty of the strategy working people के लिए और no beginners के लिए ये particular day फिर्स्ट लो sell हो गया low trigger हुआ बाद में फिर से जाके आपका high भी trigger हुआ तो इस दिर हमको stop loss लेना पोड़ेगा this is how we take stop loss by और sell दोरो अगर hit हो रहे तो stop loss है तो minus 22 points का loss है तो no problem we will take the loss minus 22 points loss चलिए फिर आगे जाएंगे और okay same इधर देखें पहले high trigger हुआ फिर से जाके stop loss भी हिट हो गया मतलब buy और sell हमारा stop loss है first buy trigger होगे उसका बाद sell trigger हो रहता है उसको दिन हमको stop loss loss लेना पोड़ेगा measure करके देखेंगे कि कितना loss है देखें almost 25 points का stop loss है पर अने it is part of trading minus 25 points का stop loss ने लिया मैंने और आगे जाएंगे देखेंगे कैसे इसको recover करना है आगे कैसे बढ़ेगा ये particular date में हमारा high भी trigger नहीं हुआ और low भी trigger नहीं हुआ तो there is no trade फिर से आगे जाएंगे दोस्तों इधर देखें high trigger हुआ है और इधर जाके close हुआ तो we'll take the profit from here इधर से इधर तक वाव almost 45 points का profit है दोस्तों तो जो भी stop loss लिया तब वो सब हमने recover कर रहा भी ही okay so this is how the trading is stop loss loss अब का minimum रहेगा but profit अब का maximum रहेगा तर देखें ये candle breakout होके इधर आके close हुआ तो हमने measure कर लेंगे ये high से closing तक कितना profitable रहा है दोस्तों almost 40 41 points का profit है तो almost देखें दोस्तों हमारा losses भी recover हो और profit भी run हो रहा है total sum देख लिए almost 69 points का profit है दोस्तों plus or minus 1 इदर उदर जाता है कोई परवा नहीं but end of the day end of the month sorry आप लोग profit में रहेगा this is the beauty of the strategy और जो भी day loss ले रहे तो उज़िन आपको hedging करने के लिए टाटर स्थील में profit लेना पड़ेगा तो average daily भी आपको profit देगा दोस्तों यह strategy very simple very easy अगर देखें इदर stop loss it हो रहे almost 2 stop loss it हो गया तो यह time थे हमको quit नहीं करना है आपको trade daily वही logic वही use करके follow करना ही पड़ेगा ताकि जो बड़ा बड़ा profit आते है तो sell आपका stop loss है अगर sell कर रहे तो buy आपका stop loss है high और low आपका stop loss रहेगा और इसको hedging करना पड़ेगा hedging मतलब अगर आप लोग का पास 1 lakh capital है तो 50,000 इसको Tata Steel के लिए और 50,000 आपको TCS में use करना है और money management आपको जैसे सबको मालूम है it should not be more than 5% loss must not be more than 5% तो accordingly आपको equity में कितना lot लेना है और sorry कितना quantity लेना वो आपको decide करना पोड़ेगा दोस्तों summarize करने के लिए simple है कि बड़ाना में at 10-15 a.m. and login to a trading terminal इसका बाद high और low देख लिजे और high का ऊपर buy कीजे और low का नीचे sell करना है simple है अगर आप लोग को वीडियो अच्छा रहागा तो don't forget to press the bell button sorry the like button and also share with all your friends अगर बहली बार वीडियो देखना है तो don't forget to subscribe the channel दोस्तों और एक चीज़ है अगर यह equity calls और paid calls मेरा चाहिए तो मेरा को whatsapp कीजिए मेरा नमबर है 8095-876525 और यह जो वीडियो का नीचे जो description ड link through account open कर रहे तो आप लोको 50% discount मिलेगा मेरा paid call services पर और क्या training और यो भी services उसमें सब को 50% discount मिलेगा और जानकारी चाहिए तो मेरा को whatsapp कीजिए 8095-876525 और happy trading and have a nice day. Thank you.